Hello kids, let's start. As you know that uh, your half yearly examination is round the corner. जैसा कि आपको मालूम है कि आपके हाफ ईयरली एग्ज़ाम अब आने वाले हैं, होने वाले हैं। सो, आप इसी के लिए हम आपका जो है एक मॉडल क्वेश्चन पेपर जो है वो अपलोड कर रहे हैं ताकि आपको मालूम हो कि आपका जो हाफ ईयरली का क्वेश्चन पेपर है वो कैसा आएगा और कैसे आपको तैयारी करनी है। तो अभी हम आ, सबसे पहले स्टार्ट करें हिंदी के क्वेश्चन पेपर से। तो चलिए स्टार्ट करें। तो हिंदी का जो क्वेश्चन पेपर है इस मॉडल के अकॉर्डिंग आएगा। आपको इट विल कैरी 80 मार्क्स। जो क्वेश्चन पेपर होगा हाफ ईयरली का वो 80 मार्क्स का होगा और टाइमिंग होगी टू आवर्स, दो घंटे का पेपर होगा। सबसे पहले इसमें आएगा एक अपठित गद्यांश। अपठित मतलब एक ऐसा गद्यांश आएगा जिसको आपने पढ़ा नहीं है पहले या फिर आपके कोर्स का नहीं है, उसको आपको पढ़ना है और फिर उसके अकॉर्डिंग कुछ क्वेश्चंस नीचे दिए गए होंगे वो आपको करना है। जैसे वह एक सुरंगनुमा रास्ता था, आम आदमी के लिए इस रास्ते से होते हुए जाने की मनाही थी, लेकिन छोटू ने एक दिन अपने पापा का सिक्योरिटी पास लिया और जा पहुँचा सुरंग में। फिर क्या हुआ? वह देखिए यहाँ क्वेश्चन दिया, वह रास्ता कौन सा था? तो यहाँ बोलेंगे वह एक सुरंगनुमा रास्ता था। यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा वह एक सुरंगनुमा रास्ता था। इस तरह से ये जो आपको जो अपठित गद्यांश आएगा, गद्यांश को आपको पढ़ना है और फिर आपको दिए गए क्वेश्चन को नीचे आपको सबसे पहले जब आप ये जो अपठित गद्यांश होता है इसको सॉल्व करने का सबसे अच्छा बेस्ट तरीका ये होता है कि सबसे पहले आप एक बार जो क्वेश्चंस आए हैं उनको एक बार पढ़ लीजिए और पढ़ने के बाद फिर जो ऊपर पैराग्राफ दिया है या जो कहानी दी, स्टोरी दी, उसको पढ़ लीजिए। फिर एक एक क्वेश्चन के आंसर जो आपको मिलते जा रहे हैं वो वन बाय वन आप लिखते जाइए। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन होगा आपका, जिसमें सेकंड होगा आपका पठित गद्यांश। मतलब पठित आपको यहाँ पर एक जो अपनी बुक होगी उससे आपको एक स्टोरी दी रहेगी। जैसे यहाँ लिखा है, मलमली धोती का बादामी रंग खिल उठा था, किनारों पर कसूती के टाँकों से पिरोई हुई बेल थी। मलमली धोती पर कौन सा रंग खिल उठा था? तो यहाँ देखिए मलमली धोती पर बादामी रंग खिल उठा था। तो ये वाला जो पोर्शन है इसको आप यहाँ लिख देंगे तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह का ये आपका टेन मार्क्स का ये क्वेश्चन होगा जिसको आपको करना होगा। इस तरह से आपके ट्वेंटी मार्क्स का जो पोर्शन होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट पोर्शन होता है गद्य पद्य प्रश्न, मतलब जो आपने स्टोरी पढ़ी है उसके आधार पर आपके कुछ क्वेश्चन होंगे। जैसे पिन कोड किसे कहते हैं, पोस्ट, जैसे पिन कोड का फुल फॉर्म होता है पोस्टल इंडेक्स नंबर कहते हैं, ठीक है। उसके बारे में आप क्या जानते हैं कि उसमें जो पहला डिजिट होते हैं, पहले फ़र्स्ट टू डिजिट वो जैसे सिवनी का पिन कोड होता है four eight zero six six one. यहाँ पे लास्ट के जो डिजिट है वो किसके बारे में बताते हैं, लास्ट के जो डिजिट हैं वो स्टेट के बारे में बताते हैं या कंट्री के बारे में बताते हैं। तो ये आपको क्या होता है, ये चेक करना है और पढ़ना है। जो आपका डाकिए की कहानी जो आपने स्टोरी पढ़ी होगी हिंदी में, उसी से ये पूरे क्वेश्चन आए होंगे। डाक से क्या क्या, डाक से डाक से डाकिया का क्या नाम था, यहाँ पे जो क्वेश्चन है थोड़ा गलत है प्रिंटिंग, डाकिया का क्या नाम था यहाँ पे लिखना पड़ेगा। जैसे डाकिया का नाम कुंवर सिंह था, इस तरह का जो स्टोरी आप पढ़ रहे हैं उसमें से आपको क्वेश्चंस आएंगे। तो मशीन की मदद से पढ़ना चाहोगे या अध्यापक की मदद से, तो आप किससे पढ़ना चाहते हैं? मशीन की जो मदद से पढ़ना चाहते हैं। आपने एक स्टोरी पढ़ी होगी जिसमें आने वाले दिनों के स्कूलों के बारे में बताया गया था कि जिसमें आने वाले दिनों में रोबोट्स होंगे जो बच्चों को पढ़ाएंगे, टीचर्स नहीं होंगे, रोबोट ही आपको होमवर्क देंगे और चेक करेंगे। तो इस तरह से आपको करना होगा। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट पोर्शन होगा वो होगा व्याकरण का होगा, फिफ्टीन मार्क्स का। होशियार और चालाक में क्या अंतर है ये लिखना होगा। आई आज ई लोग के उठे नहीं खा, अपनी भाषा में लिखो। इसका क्या अर्थ है, अपनी भाषा में लिखना है आपको। इसके बाद खिचड़ी की, खिचड़ी में ऐसा जाड़ा हम पहले कब्बो ना देखनी, यह यहाँ खिचड़ी से क्या मतलब है? यहाँ खिचड़ी से मतलब खिचड़ी का मतलब खाने वाली खिचड़ी से नहीं है, यहाँ पर खिचड़ी त्यौहार के बारे में बात की जा रही। तो आपने जो फसलों का त्यौहार पढ़ा होगा उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन है। अब मुहावरे भी आएंगे इसमें आपका जो मुहावरे, जैसे यहाँ पर ग्रामर का पोर्शन में तो ये है ही, साथ में देखिए और भी क्वेश्चन है ग्रामर के। जैसे यहाँ पर लिखा है संज्ञा शब्द छांट कर लिखो, इसमें संज्ञा शब्द कौन सा है? पान वाले की दुकान आज बंद है, तो जैसे पान वाला ये इंसान के बारे में बता रहा तो ये भी नाम संज्ञा है। दुकान जो है वो भी किसी जगह का नाम है तो ये भी नाम। विशेषण शब्द छांट कर लिखो। विशेषण शब्द किसे कहते हैं? विशेषण का मतलब होता है जो किसी की विशेषता बताता है, क्वालिटी बताता है। दाढ़ी वाला आदमी, तो यहाँ आदमी की क्वालिटी कैसा है कि वो आदमी कैसा है, दाढ़ी वाला। तो यहाँ पे जो विशेषण है वो कौन सा है, दाढ़ी वाला। मुहावरे का अर्थ लिखो, तीन कौड़ी के, तीन कौड़ी के। तो इस तरह से आपको मुहावरे भी आएंगे, उन मुहावरे का आपको अर्थ लिखना होगा और फिर सेंटेंस भी बना सक बनाना होगा। सर खरगोश की सी कातर आंखें, मतलब खरगोश की जैसे सुंदर आंखें, तो उसको कातर आंखें कहते हैं। संधि विच्छेद करने को आएगा, जैसे कशीदाकारी, ठीक है, संधि करो, संधि विच्छेद करो, ठीक है। इसके बाद पक्षी के दो पर्यायवाची लिखो, पर्यायवाची शब्द भी आएंगे, जैसे पक्षी के पर्यायवाची कौन कौन से हो सकते हैं। मुश्किल का अर्थ लिखो, लिंग बदलो, जैसे पुरुष का क्या हो सकता है, महिला हो सकता है, पुरुष का स्त्री हो जाएगा, ठीक है, पुरुष का आपने पढ़ा स्त्री हो जाएगा।
समानार्थी शब्द लिखो मतलब एक अर्थ वाले, जैसे पुस्तक है, किताब है, इस तरह से आपको करना है। रचनात्मक लेख आपका आएगा, रचनात्मक मतलब जिसमें आपको खुद अपने मन से लिखना है, ये फिफ्टीन मार्क्स का होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा मकर संक्रांति या खिचड़ी पर पाँच लाइन लिखो, मतलब खिचड़ी पर आपको पाँच लाइन लिखना मकर संक्रांति, जैसे आप बता सकते हैं मकर संक्रांति का त्यौहार जनवरी में आता है, लोग इस दिन नदी के, नदी में जाते हैं और डुबकी लेते हैं और वो ये सोचते हैं कि उससे उनके पाप क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। और जो भी आप सोचते हैं मेले लगाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आपका क्रिएटिव राइटिंग में ये भी आएगा, ईदगाह के पाठ, ईदगाह के पाठ पर आधारित चिमटा पर पांच लाइन लिखो, चिमटे के बारे में आपको पांच लाइन लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आधुनिक समय में, आधुनिक समय में, आधुनिक समय में संदेश भेजने के पांच तरीके लिखिए। जैसे आप संदेश कैसे भेजते हैं, तो सबसे पहले लिखते हैं एसएमएस से भेज सकते हैं, दूसरा लिख सकते हैं ईमेल से भेज सकते हैं, ठीक है, ईमेल से भेज सकते हैं, ठीक है। तीसरा किससे भेज सकते हैं आप, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है, व्हाट्सअप कर सकते हैं। और क्या कर सकते हैं आप, और कौन से दो साधन हैं जैसे स्पीड पोस्ट से भेज सकते हैं, ठीक है, स्पीड पोस्ट से कर सकते हैं। और स्पीड पोस्ट से करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, आपने एसएमएस कर दिया, आपने ईमेल कर दिया, आपने संदेश भेजना है तो आप वॉइस कॉल कर सकते हैं, मतलब आपकी आवाज़ रिकॉर्ड हो जाएगी और सामने वाला उसे सुन सकता है। तो इस तरह से these are the ways, ये सारे तरीके से आप अपने संदेश क्या कर सकते हैं, दूसरे को पहुंचा सकते हैं। सही शब्द पर गोला लगाओ, जैसे यहाँ पे लिखा सही शब्द आपको देखना है कौन सा सही, सही शब्द है उस पर गोला लगाना है, ठीक है। तो ये जो पोर्शन है आपका ये अलग पोर्शन है, इसको कहते हैं वर्तनी वाला पोर्शन। वर्तनी मतलब स्पेलिंग, कि आपको ये देखना है कि कौन सा सही शब्द है उस पर आपका स्पेलिंग का पोर्शन आएगा, वो टेन मार्क्स का आएगा, ठीक है। टेन मार्क्स में देख लेते हैं कैसा आएगा। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रस्ताव, प्रस्ताव इसमें कौन सा सही शब्द है, तो यहाँ प्रस्ताव पर अंडर लाइन करेंगे, ठीक है। वेशभूषा और वेशभूषा इसमें कौन सा वर्ड सही है, तो ये वेशभूषा। इस्तेमाल, इस्तेमाल, इसमें सही शब्द कौन सा है, इस्तेमाल, ठीक है। परिणाम, प्रणाम, तो यहाँ प्रणाम सही शब्द। इस तरह से आपको सही शब्द पर सर्कल करना होगा। इसके बाद सुलेख होगा। सुलेख का पोर्शन कुछ नहीं होता, जो आपको ऊपर लिखा होता है उसी को एज it is आपको neat and clean hand writing में ये जो दिया गया पोर्शन है, जो दिया गया स्पेस है, उसमें आपको लिख देना होता है। इस तरह से जो आपका पेपर है वो ख़त्म हो जाता है। तो I hope कि आप अच्छे मार्क्स स्कोर करेंगे और अपने एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी करेंगे। तो best of luck, good day.